रामपूर के उत्रिक शेतर में नेतर संबंदी रोगों की जांच की सुविधा की कमी को देखते हुए सत्य नरायन मंदिर ट्रस्ट की ओर से और रामपूर मंदिर परिसर ने नेतर जांच शिवर एब मोतिया बिंद ऑपरेशन शिवर कायोजिन किया गया शिवर में मरीजों और उनके साथ आये तामिरदाओं के रहने, खाने, दवाईयों और अन्यकर्च मंदिर ट्रस्ट द्वारा ही वेंद किया जा रहा है इस शिवर में रोटरी आइस फांडेशन मारंडा के नेतर विशेशगियों की सिवाएं ली जा रही है उपरिक्षेतर में नेतर संबंदी रोगों की जाँच के लिए सुविधाओं की कमी को देखते हुए सत्यनरायन मंदिर ट्रस्ट की ओर से रामपूर मंदिर परिसर में नेतर जाँच एवं मोती बिंदिया ओपरेशन शिवर कायो जिन किया गया शिवर में मरीजों और तामिरदारों के रहने, खाने, दवाईया और अन्य सभी खर्च मंदिर ट्रस्ट की ओर से दिये जा रहे हैं इस शिवर में रोटरी आईल फाउंडेशन मारंडा के नेतर रोग विशेशग्यों की सेवाई ली जा रही है तीन दिन तक चलने वाले इस शिवर में रामपूर के अलावा आसपास के क्षेतरों से हजारों की संख्या में लोग इस शिवर में जाँच करवाने पहुँच रहे हैं सत्यन अरायन मंदिर ट्रस्ट की ओर से बताया गया कि इस तरह के शिवरों का आयोजिन पिछले कई वर्षों से किया जा रहा है ताकि दूर दराज के इलाकों के ग्रामीन और गरीब लोग इसका लाब ले सकें उन्होंने बताया कि आँखों से संबंदित रोगों के चिकिट्सकों की कमी है और गरीब वा बुजर्गों को इसके कारण कई वार मुश्किलों का सामना करना पड़ता है लोगों की समस्या को देखते होई ये कदम उठाया गया रोशन चोधरी मंदिर ट्रस्ट के उपादेक्ष ने बताया कि इस तरह का शिवर पिछले आठ सालों से लगाया जा रहा है इस दुरान दवाईयों से लेकर रहने वा खाने के अलावा सभी खर्च मंदिर वहन करता है उन्होंने बताया कि इस शिवर में हजारों लोग रही हैं वही रोगी प्रेमनाथ ने बताये कि वह बदाल से आए हैं उन्हें यहाँ पूरी सुवधाय मुफ्त में मिल रही है और सफलता पूरवग उनका ऑपरेशन भी हुआ है मैं प्रेमनाथ सर्नाथ बदाल से आए हूँ मेरी इसे में 35 साल की उमरें में आखों का चेक अप करने के लिए सत्य ने रहन मंदर रामपुर बुशेर में आए हूँ मेरी देखवाल मेरा खाना पीना बड़े अच्छे डंक से हुआ किसी मेरी को कोई प्रसंद नहीं नहीं किसे परकार का कोई चार्ज लिया गया सत्य मंदर के प्रेसे खाने पीने की सुब्दा जी बहुत ही सुब्दा रही इतनी मैं अभी तक देखी नहीं